हे गाइस, नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल, केम छो? तो दो ही दिन हुए हैं ना अभी तक इवेंट आए हुए, और मैंने हंड्रेड इवेंट आइटम कैसे कलेक्ट कर लिया वो मैं आगे जाकर तुमको बताऊंगा सारे टिप्स एंड ट्रिक्स। फिलहाल एक शॉर्ट सा यहाँ पे बैटल करने वाले हैं, बहुत मज़ा आने वाला है बिकॉज भाई इस बंदे का सीजर ना इतना औसम निकलेगा, मुझे समझ नहीं आया था। ऑलराइट, तो आ, सामने मुझे दिखा इसका फॉरेट्रस, तो सिंपल सी बात है, मैंने टॉन्ट वगैरह नॉक ऑफ वगैरह सब लगा लिया था। डूड अब बस मुझे यहाँ पे अपना सही तरीके से मूव्स को यूज़ करना है। डूड अगर तुम्हारे पास सारे मूव्स अवेलेबल भी है, तुम्हें मूव यूज़ करना नहीं आता तो तुम कुछ नहीं कर सकते हो। ऑलराइट भाई, यहाँ पे मैं अब टॉन्ट सोचा लगाने का, लेकिन यहाँ पे वो बंदा तो यार पोकेमोन ही चेंज कर देता। ऑफकोर्स इंसोमेनिया एबिलिटी वाला पोकेमोन लेकर आया वो। ऑल राइट, नॉक ऑफ मैं सोचा था दे दूँ, क्योंकि होल्ड आइटम ख़राब कर देने से ना बहुत फ़ायदा होता है हमें। अगर तुम डार्क राय, सामने वाले डार्क राय का अगर किसी तरह नॉक ऑफ से उसका होल्ड आइटम बर्बाद कर देते हो तो तुम्हारा डार्क राय सबसे ज़्यादा स्पीड वाला हो जाएगा, उसका पूरा टीम के अगेंस्ट ऑफकोर्स डार्क राय स्पीड वाला होता ही है। तो ठीक है, क्यों करके मैं इसलिए लेके आता हूँ, मुझे देखने में थोड़ी दिक्कत हो गई थी कि इसके पास कहीं डबल जी मूव हो, प्लस एबिलिटी है ना, तो दो जी मूव से ख़त्म हो जाना चाहिए। तो मैं एक बार टॉक्सिक यूज़ करता हूँ, अगर लग जाता ना तो एक बार में पॉइजनाइज हो जाता है वो, लेकिन हुआ नहीं और उसका जी मूव जो है यूज़ हो गया मुझ पर, और मेरे ख्याल से क्योगर ख़त्म है। ऑलराइट, मतलब क्योगर का यूज़ नहीं हो पाया सही से, क्योंकि दो जीमो अगर उसके पास होता तो वेस्ट हो जाता, तब क्योगर का अच्छा से यूज़ हो सकता था। कोई बात नहीं, इसका जीमो वेस्ट करवाने में हेल्प कर दिया ना क्योगर ने, काफ़ी है वो। ऑलराइट, अब मैं सोच रहा था ना यार किसी तरह से यार इसको बर्न वगैरह कर पाऊँ, क्योंकि ज़्यादातर लोग ना म्यूटू पे अपने रेस्ट रेस्ट तो यूज़ कर नहीं सकते इंसोमेनिया पे, तो रिकवर वगैरह यूज़ करते हैं, तो मैं वन शॉट किल कर सकता हूँ इसे ईजिली। सो यहाँ पे मैं बस एक जी मूव देने की कोशिश कर रहा था, लेकिन भाई साहब इसने बड़ा अच्छा सा दिमाग लगाया और ये समझ चुका था मैं जी मूव यूज़ करने वाला हूँ। ठीक ठाक डैमेज भी पड़ गया, लेकिन रीजनरेट एबिलिटी होता है हो हो के पास, तो ये अगर चेंज करेगा पोकेमोन तो वापस से फुल एचपी गेन हो जाएगा। हाँ, लेकिन होल्ड आइटम इसका बर्बाद है। ऑलराइट, अब मैं सोचा था किसी तरह यार इसको कंफ्यूज कर सकूँ अपने जी मूव से, तो अब चलो चलते वही करते हैं, लास्ट में ऑप्शन वही बचता है। पहले तो नॉक ऑफ मैंने दिया इसे, इसने अपना जी मूव दिया, चलो ठीक है, ठीक ठाक डैमेज भी पड़ गया हुआ। तो भाई यहाँ पे मैं रिस्क लेना नहीं चाहता बिकॉज अटैक प्लस टू है उसका, मेरे पास रिकवर वगैरह है नहीं, और मुझे यहाँ पे प्रोटेक्ट यूज़ करना चाहिए था। मैं सोच ही रहा था करने का, लेकिन मैंने एक नॉक ऑफ दे दिया, गलती कर दी बहुत बड़ी। तो कोई बात नहीं, यहाँ पे मैं लेके आता हूँ अपना पालकिया, आराम से संभाल सकता पालकिया मेरा, वो पोकेमोन तो चेंज ऑफकोर्स करने वाला है। भाई देखना ये कि कौन सा पोकेमोन लेकर आता है वो। सो, आ गया ये, अच्छा इसका नाम मच्छर है। तो भाई ये फाइटिंग टाइप पोकेमोन है। ऑलराइट, मैंने स्पीड मेरा ज़्यादा है, मुझे अच्छे से पता है, और मुझे लगता है कि चेंज करेगा भी नहीं, तो जी मूव यहाँ पे यूज़ कर लिया। और मुझे ये भी पता था कि इसके पास मौली या फिर फेरी टाइप कोई पोकेमोन है नहीं, तो मेरा जी मूव वेस्ट करवाने का कोई तरीका नहीं है इसके पास। और हाँ, एक था वो सोलगेलियो था, सोलगेलियो उसने निकाला नहीं, पता नहीं क्यों। ऑलराइट, सिंपल सा चीज़ है, एक स्पाइक को तो मुझे झेलना ही पड़ेगा, पोकेमोन चेंज करके फ़ायदा नहीं होगा, दो स्पाइक मुझे झेलना पड़ सकता है। तो चलो ठीक है, इसका यार ये नाम बड़ा मस्त रखा है इसने अपना फोरेट्रस का। <laughs> ठीक है, तो ख़त्म है ये भी। ऑलराइट, स्पीड मेरा ज़्यादा, लेकिन बस मुझे इसी बात का परेशानी था कि यार वो अपना इस पोकेमोन का ना लेके आ जाए, क्योंकि एक ख़त्म नहीं कर पाएगा ये इसे वन शॉट किल। हाँ जीमूव होता है मेरे पास तो मैं इसे मार सकता था, लेकिन यहाँ पे कोई फ़ायदा नहीं है। अगर मैं यूज़ करता हूँ वाटर इम्पैक्ट भी, तो वो अगर मेटल ब्रश यूज़ करता है तो मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ेगा। और मैं ये समझ चुका था कि भाई उसने फोरेट्रस का एक स्पाइक दिया हुआ है, इसका मतलब रॉड यूज़ करेगा, इसलिए मैं पोकेमोन चेंज करा और भाई उसने रॉड ही यूज़ कर लिया, टॉन्ट में देने ही वाला था। ऑलराइट, यहाँ पे अगर वो यूज़ करता रॉड तो मेरा यार एक तो लैंड ऑफ ओरिजिन पड़ना ही है उसे, तो देना तो पड़ेगा ही। या बर्न बिश वो वापस से ले आता है तो एक जी सॉरी r2 move मेरा बर्बाद है। ऑलराइट, यह फ्लाइंग टाइप है, इसका हो, हो तो कुछ कर नहीं सकता मैं अर्थक्वेक से। पालकिया मेरा यहाँ पे बहुत कुछ कर सकता है। हाँ, भले ही मेरा जी मूव यूज़ हो चुका पालकिया, लेकिन कोई बात नहीं है, आ, आराम से संभाल सकता है इसके ये पोकेमोन को। और भी कुछ ऐसे पोकेमोन्स है जो देखना पड़ेगा मुझे। ऑलराइट, तो देखना ये कि पोकेमोन ये चेंज करता है कि नहीं। स्लिप टॉक यूज़ कर रहा था, I don't know why he use sleep talk dude. <laughs> इसे ऐसा लगा था कि मैं डार्कराई का कोई डार्क वर्ड यूज़ करूँगा, लेकिन डार्कराई तो मैंने निकाला ही नहीं था। अच्छा, मेरे ख्याल से उस वक्त ग्रोडन था, याद आ रहा मुझे। ऑलराइट, चलो ठीक है, उसको कंटिन्यू करते हैं इस बैटल को हम लोग। फिलहाल यहाँ पे मैं तुम लोग दिखाने वाला हूँ कि भाई हंड्रेड इवेंट आइटम्स मैंने कितने कलेक्ट, कैसे कलेक्ट किए हुए हैं, ठीक है भाई। एक पहले तो मैं, मैं दिखा देता हूँ मेरे पास कितने Event items है, कहाँ गया। अरे यार इसमें इवेंट आइटम आए नहीं, मैं तुम्हें इवेंट में जाकर ही दिखा देता हूँ। पहले कंसेप्शन से मैं कुछ कुछ बाइक हुआ हुआ था तो उन सबको मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। बारह हज़ार तक क्रिस्टल्स खर्च हो चुके हुए हैं। ऑलराइट, ये आठ हज़ार वाला पाँच हज़ार वाला भी कर लेते हैं। यार ये जो लार्ज नगट्स है ना वो बहुत काम आते हैं, क्योंकि यार कॉइन्स खत्म हो जाते हैं तो उनको सेल करके बहुत सारे कॉइन्स मिल जाते हैं। Eighty four event items I have. ये कैसे भाई? परचेस करके। ऑल राइट, तुम लोग समझ चुके होगे। तो भाई चलो ठीक है, परचेस करके यार सब लोग परचेस तो नहीं करने वाले, लेकिन यहाँ पे एक ट्रिक बहुत बढ़िया वाला है। देखो इस वाले इवेंट आइटम में तुमको पहले एक चीज़ चेक करना पड़ेगा कि तुमको इवेंट आइटम मिल कहाँ रहे हैं, एलाइट पे या फिर नॉर्मल पे। ये तो हमेशा मैं कहता हूँ, तो एलाइट पे चेक कर लियो। मुझे एलाइट पे एक सिर्फ चार में से एक ही एलाइट पे आए हुए थे। तो अब देखो क्या करना है, तुम्हें कोई भी फेटर के एक पोकेमोन को पकड़ना है और जस्ट सिंपली उसको लेना है और वहाँ पे जाकर रेड करना है। देखो तुम्हें इवेंट आइटम्स बहुत सारे मिलेंगे। हाँ, ये इतना सिंपल ट्रिक है कि यार तुम विश्वास नहीं करोगे, लेकिन ये काम कर रही है। तुम फेटर के पोकेमोन्स में तो जाओ, वहाँ पे रेड तो करो, तब समझ में आएगा। अच्छा, मुझे अभी के अभी 84 था ना मेरे पास, तो 100 Event items करना ही करना है, ठीक है। और 100 इवेंट आइटम करके मुझे बाय करना है ड्रेन पंच का सारा चेस्ट, क्योंकि मुझे म्यूटू को देना अपना ड्रेन पंच। तो भाई पता नहीं मिल पाएगा भी कि नहीं मिल पाएगा, कोई ट्रिक है तो बताना, क्योंकि मैं 100 Event items ड्रेन पंच में यूज़ करने वाला हूँ अपना। और जो भी है पोकेमोन बाद में देखा जाएगा, मूव बेस्ट बनाते हैं अपने पोकेमोन्स को। तो 100 इवेंट आइटम मुझे अभी जस्ट कलेक्ट करना है, तो मैं रेड पे रेड मारे जा रहा हूँ। ऑलराइट, मेरे पास कितने हो चुके हैं? 91। ऑलराइट, आ, देखते हैं इसमें कितना मिला, एक मिल गया, चलो ठीक है। भाई देखो फैटर वाला पोकेमोन्स के ऊपर अगर तुम ब्रेकअप पे जाते हो ना रेड करने, तो मेरे ख्याल से मिल जाते हैं इवेंट आइटम पहले भी। लोग वैसा नहीं करते हैं, अक्सर क्या करते हैं अंधाधुन फायरिंग करने लगते हैं, ऐसा नहीं करना है। ऑलराइट, ये सलेबी भी मुझे करना है ऑरेंज, अब तक ये ऑरेंज नहीं हुआ है, तो मुझे यहाँ पे हाउंडूम का भी चाहिए कार्ड, तो मैं यहाँ पे थ्री कॉम्बाइंड कार्ड्स पे कर रहा हूँ। दो इवेंट आइटम मुझे मिल गए यहाँ पे। ऑलराइट, और यहाँ पे फिर से एक मिला। यार एक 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 थोड़ा सा अनोइंग होता है ना, चलो ठीक है कोई बात नहीं है। आ, यार यहाँ पे ज़ीरो मिल रहा है, ठीक है कोई बात नहीं। मैं फैटर अक्सर देखना जब भी मिलना आ, कम हो जाता ना इवेंट आइटम, तो तुम यार जगह चेंज कर दो, मतलब दूसरे रीजन में जाकर। हाँ ज़्यादातर हायर लेवल रीजन में जाकर तुम लोग कोशिश करो कि कार्ड पे रेड करना, जो कार्ड तुम्हें चाहिए ना हायर लेवल रीजन पे मिलते हैं, तो तुम ऐसा मत समझना कि वहीं पर सिर्फ मिलते हैं, ठीक है। हायर लेवल बहुत लोग होते हैं कि सिक्सटी लेवल तक ही है, हाँ तो तुम्हारा सिक्सटी लेवल का ही हायर लेवल रीजन है, तुम वहाँ पर रेड करो, देखो तुम्हें मिलेंगे। ऑलराइट, यहाँ पे मेरे पास कुछ हंड्रेड इवेंट तो हो चुके हैं मेरे, ठीक है। जो कुछ भी बाय एंड ओपन करने वाला लाइक चेस्ट भी मुझे बहुत सारे मिले थे वहाँ से, आ, क्या बोलते हैं परचेसिंग से, तो वहाँ से जो भी है ओपन करूँगा आ, मैं नेक्स्ट वीडियो पे, ठीक है। तो उसके लिए वेट करना। फिलहाल बैटल कंटिन्यू करते हैं। तो भाई होता क्या है यहाँ पे, सिंपली यहाँ पे स्पीड तो मेरा ज़्यादा था ही, लेकिन मैं सोचा एक जीमू दे दूँ, लेकिन भाई आ, इसने पोकेमोन चेंज कर लिया। डूड एक चीज़ तुम लोग नोटिस करोगे, जो लोग बैटल में ज़्यादातर जीतते हैं वो लोग स्विचिंग बहुत करते हैं। पोकेमोन स्विच करना भाई यहाँ पे सच में एक खेल है, बहुत सही तरीका एक कह सकते हो तुम लोग कि बहुत बड़ा दाव होता है, ठीक है, कि पोकेमोन चेंज बार बार करना, ताकि तुम्हारा जो सामने वाला ओपोनेंट है वो तुम्हारा अगर मूव सेट जानता भी है। अक्सर लोग क्या करते हैं, दूसरे लोगों का मूव सेट्स ना जाकर याद कर लेते हैं कि हाँ भाई इस पोके इस बंदे का बस ये पोकेमोन है तो ये मूव सेट वो यूज़ करेगा। लेकिन तुम अगर पोकेमोन स्विच करोगे ज़्यादा से ज़्यादा जितना जल्दी कर सके, मतलब <laughs> ऐसा नहीं कि करते ही रहो, ऐसा नहीं, अकॉर्डिंग टू द सामने वाला पोकेमोन। अंग्रेजी देख रहे हो, चलो कोई बात नहीं। डूड यहाँ पे वो मुझे जलाना चाहता था, बर्न में इफेक्ट डालना चाहता था, लेकिन यहाँ पे वो नॉकऑफ पता नहीं क्यों दे देता है। इससे पहले वाला जो बर्न था वो उससे मैं मेडिकल बेरी की वजह से बच गया होता, ठीक है। तो यहाँ पे इस बार तो उसने वापस से कर दिया बर्न, लेकिन कोई बात नहीं, मेरे ख्याल से मेरा स्पीड ज़्यादा है तो मैं मार सकता हूँ ऑफकोर्स, चलो ठीक है। लेकिन डार्क डार्क म्यूटू पे हमेशा तुम लोग को यार एक्साइटेड पावर जो होल्ड आइटम है वो ही यूज़ करना चाहिए, ताकि ना फुल मतलब क्या बोलते हैं स्पीड बना रहा है, ठीक है। तुम डार्क राई को भी बीट कर सकते हो उस पोकेमोन से। ऑलराइट भाई मैं एक्सपेक्ट बिल्कुल नहीं कर रहा था इसका ये पोकेमोन इतना अडोरेबल होने वाला है, because देखो यार अंधा पिटाई करने लगता है मेरा। यहाँ पे अगर मैं पोकेमोन स्विचिंग नहीं करता ना, मैं सच में जीत नहीं पाता इससे। देखो क्या होता है, डूम स्लैश है इसके पास, मैं भूल चुका था, लिटरली मैं भूल चुका था। Doom slash super effective move है इसके अगेंस्ट सोलगेलियो के। यहाँ पे पोकेमोन जो चेंज कर लेता हूँ। ऑलराइट, डूम स्लैश पाँच होते हैं और मेरे पास पाँच पोकेमोन्स बचे हुए हैं। थोड़े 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 करके सबको मैं डैमेज दिलवाने वाला हूँ ताकि इसका डूम स्लैश को ख़त्म कर सकूँ। वही एक ऐसा मूव है इसके पास जो पूरे टीम को मेरा मार सकता है।
तो अटैक प्लस टू इसका ऑलरेडी है जीमो की वजह से, और मेरा क्या बोलते हैं पालकिया भी बचने के लायक नहीं है डूम स्लैश से। तो मैं अब पोकेमोन पे पोकेमोन चेंज कर रहा था, मैं सोचा था किसी तरह चलो ठीक है इसी पोकेमोन को तुम मार दो। ऑलराइट, यहाँ पे सोचा था मैं स्पीड ज़्यादा है, ऑफकोर्स स्पीड ज़्यादा हो जाता, लेकिन जीमो की वजह से इसका स्पीड प्लस हो चुका था। यहाँ पे मैं बहुत गंदा फंसा हुआ था, लेकिन प्रोटेक्ट की वजह से यहाँ पे एक उसका सोचा था मैंने डूम स्लैश वेस्ट करवा दूँ, लेकिन उसने बचा रखा हुआ है शायद एक आ, या फिर चार यूज़ हो चुका, बस एक ही बचा हुआ ऑलराइट, तो ठीक है मैं अपना यहाँ पे म्यूटू को बचाकर नाइट में लेके आता हूँ। सोचता हूँ सोल के लिए, सॉरी एक बार में अगर ये बच जाए मैं डार्क रही तो काम हो जाएगा। अब बिल्कुल ऐसा ही होता है, लेकिन मैं ये भूल चुका था कि स्पीड इंक्रीज है डूड उसका। सच में ये बहुत बुरा लगता है कि सामने वाले पोकेमोन का स्पीड इंक्रीज होता है तो कुछ कर नहीं पाते हम लोग। ऑलराइट, लेकिन यहाँ पे ऐसा लगा था मुझे कि इसका डूम स्लैश जो है ना वो ख़राब हो चुका हुआ है, ख़राब बोल रहा हूँ, ख़त्म हो चुका हुआ है। तो विंग अटैक ही यूज़ कर रहा हूँ, फ्लाइंग टाइप पोकेमोन मूव्स है, और मेरे ख्याल से ज़्यादा डैमेज नहीं पड़ेगा, बस यहाँ पे लक पे डिपेंड था। और ऐसा ही होता रस्ट यूज़ कर लेता हूँ मैं, अब उसका डूम स्लैश भी कुछ नहीं उखाड़ सकता मेरा। ऑलराइट, यहाँ पर बस एक ही चाहिए मुझे, अटैक प्लस टू हो ही चुका हुआ है, और डूम स्लैश का उसका सारा मूव ख़त्म हो चुका हुआ है, बस अब बचा हुआ विंग अटैक। तो भाई अब उसने पोकेमोन चेंज कर लिया, यहाँ पे गेम हाथ में लगता है मेरे, लेकिन कोई आ, मतलब ऐसा तो नहीं कर सकते, मतलब ऐसा बिल्कुल मत समझना कि तुम जीत रहे हो। ऐसा भी हुआ है हमारे साथ कि पाँच पाँच पोकेमोन हमारे बचते हैं, उसके एक पोकेमोन तो उसका एक पोकेमोन अच्छा सा खेल के पूरा टीम को मार सकता है, ऐसा मेरे साथ हुआ पड़ा है। ऑलराइट, अपना एक्सपीरियंस शेयर करना मेरा काम है तुम लोग से। तो यहाँ पे वापस से मेरा ग्रोडन को इसने वेस्ट करवा दिया, मतलब अटैक प्लस टू करने के बाद सोचता हूँ कि ख़त्म ही करते चलूँ, लेकिन इसका बर्न भी आ जाता है। तो भाई देखो अब यहाँ से गेम का भाई रुख चेंज किस तरह से होगा। मेरे पास दो दो जीमू बचा हुआ था, स्पीड मेरा ही ज़्यादा है, तो यहाँ पे मैंने जैसे यूज़ किया एचपी तो गेन हुआ ही हुआ उसका, और वो कंफ्यूज हुआ, लेकिन उसका ऑटो मूव मुझ पर पड़ा है, मुझे लगा नहीं था पड़ने वाला, क्योंकि कन्फ्यूजन से उसको थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाना चाहिए था, लेकिन हुआ नहीं था। ऑलराइट, दोनों जीमू मैंने यूज़ कर लिया हुआ है। अब बस यार कोई ऐसा पोकेमोन ना आ जाए, ऑफकोर्स यही पोकेमोन बचता है, डार्क टाइप है, तो चलो ठीक है, यहाँ पे गेम खलास, उसने स्किप भी कर दिया। भाई कैसे लगे तुम लोग ये वीडियो ज़रूर बताना, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, शुक्रिया, thank you.